दोस्तों GDP के बारे में तो आप सभी ने सुना होगा और ये भी सुना होगा कि कैसे GDP घट रहा है और इस बात पर मोदी सरकार की खिलियां भी उराई जा रही है पर जो लोग GDP के बारे में लंबी लंबी बाते कर रहे हैं उनमें से आधे लोगों को ये भी नहीं पता है कि GDP होता क्या है और इससे देश के इकोनोमी पर क्या आफर पड़ता है हेलो फ्रेंड्स वेलकम टूरूट टू अचाइनल वेयर विल गेट एवरीटिंग और जहां पर आज हम बात करेंगे जी डीपी के बारे में तो आएए देखते हैं दोस्तों जैसे एक इंडिविज्वल आदमी काम करता है और उसके बदले उसको पैसे मिलते हैं तो वो उसका प्रसनल इंकम होता है और जब देश के हर एक आदमी का income जोर दिया जाए तो जो नमबर निकल के आएगा वो होगा national income यानि कि वो पूरे country का income होगा अब एक आम इंसान कितना पैसा कमाता है वो उसके income से पता चलता है यानि उसका economic strength उसके income से पता चलता है पर जब हम पूरे देश की बात करते हैं तो वहाँ पे किसी देश का economic condition निकलने के लिए या फिर economic condition जानने के लिए हम GDP का इस्तमाल करते हैं GDP का मतलब होता है gross domestic product और GDP का value हमेशा monetary term में आता है जैसे कि 1000 रुपे, 2000 रुपे, 3000 रुपे, 1000 डॉलर, 2000 डॉलर actually ये इतना कम नहीं होता है, ये million dollars में होता है, trillion dollars में होता है अब हम बात करते हैं कि ये होता क्या है दोस्तों इससे पहले आपको दो terms जानने की जरूरत है पहला final goods और दूसरा intermediate goods final goods वो वस्तुए होती हैं जिने आप इस्तिमाल करने के लिए खरीते हैं जैसे कि साबून, बिस्केट, टी और भी ऐसे ही सारे समान और intermediate goods वो समान होते हैं जिनका purchase कोई company या फिर कोई manufacturer करता है दूसरे समान को बनाने के लिए जैसे कि अगर आप बिस्केट खरीते हैं जो कि final product है जिसे बनाने में आटे का इस्तमाल किया गया है अब ये आटा कहीं न कहीं गेहुम से ही बना होगा और उसे किसे किसान नहीं उगाया होगा और फिर उस गेहुम को बिस्केट manufacturer के हाथों बेच दिया होगा जिससे कि वो आटा बना के फिर बिस्केट बना सके अब यहाँ पे जो गेहुम है जिसे manufacturer को बेचा गया इसे ही हम intermediate goods बोलते हैं अब हम चलते हैं GDP के पास तो दोस्तों GDP देश में बने सभी final goods और services का value होता है यानि कि इंडिया में जो भी goods produce होता है final consumption के लिए जैसे कि टीवी, फ्रीज, वासिक मसीन, फैन, पेन, नोटबूक, बिस्कीट, टॉफी और सेंपू, सावुन, हर चीज जो final consumer के लिए produce होता है और जो भी services like schooling, insurance, hospitality इन सभी के total value को जोर कर ही हमें GDP मिलता है अब यहाँ पे ध्यान देने वाली बात यह है कि हम GDP में सिर्फ उसी product के value को count करते हैं जो हमारे देश में बना हो चाहे उसे किसी foreign manufacturer नहीं क्यों न बनाया हो अगर कोई product जैपान में बनता है और उसे किसी Indian manufacturer द्वारा बनाया जाता है तो वो इंडिया के GDP में count नहीं होगा वो Japan के GDP में count होगा अब हम जब भी इंडिया में GDP की बात करते हैं तो वो सिर्फ एक financial year का होता है और हर country का GDP एक financial year का ही होता है जो कि हमारे इंडिया में 1st of April से लेके और 31st of March तक का होता है IMF यानि International Monetary Fund की अनुसार financial year 2019 से लेके 2020 तक इंडिया का GDP अभी तक का estimated है 2.9 trillion US डॉलर जो की इंडिया को दुनिया का चठा सबसे बड़ा economic country बनाती है जिसमें की first position पे US है जिसका economy 21.3 trillion डॉलर का है उसके बाद आता है European Union जिसका GDP 18.7 trillion dollars का है उसके बाद है China जिसका GDP 14.2 trillion dollars का है उसके बाद है Japan 5.1 trillion dollar और Germany 3.9 trillion dollars के साथ और इंडिया का GDP है 2.9 trillion dollars जैसा कि मैंने आपको पहले ही बताया कि GDP final goods और services की value को जोर कर निकाला जाता है तो इसमें agricultural sector का योगदान है 15.87% इंडस्टरी का योगदान है 29.73% और service sector का योगदान है 54.40% दोस्तों अब GDP हर साल बढ़ता है और ये जिस rate से बढ़ता है उसे ही हम growth rate मानते हैं अब जो growth rate इस financial year के first quarter यानि April to June का निकल के आता है वो है 5% जो कि पिछले 5-6 सालों के respect में बहुत ही कम है पिछले financial year यानि 2018-19 के last quarter यानि January to March का GDP growth था 5.8% अब मोधी सरकार का दावा है कि वो 2024 तक इंडिया के economy को 5 trillion dollars का बना देंगे पर सचा है ये है कि इस growth rate के साथ वो possible नहीं है इसी बात पे लोग उनकी खिलिया उड़ा रहे हैं तो बस आज का ये वीडियो यहीं पे खत्म होता है अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए और चैनल को सबस्क्राइब कीजिए ऐसे ही knowledgeable videos हिंदे में देखने के लिए और साथ ही नीचे comment करके जरूर बताएए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा